नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं ग्रैंड ACN। जैसे कि आप जानते हैं, छत्तीसगढ़ सरकार को साढ़े चार साल से भी लंबा वक्त पूरा हो चुका है। हमारे साथ हैं आज छत्तीसगढ़ प्रोफेशनल कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष और जिला सचिव। आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि बीते चार साल, साढ़े चार साल में इनका विकास किस प्रकार से रहा। सर, आप लोगों का हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद भैया, जय जोहार सबको। और सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि ग्रैंड ACN ने हमको ये मौका दिया कि हम आपके सामने मुखातिब हो सकें और हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी भूपेश बघेल जी ने जो साढ़े चार सालों में ये काम करा है प्रदेश में, हम उससे आपको रूबरू करा सकें।
हाँ, सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, किसान योजना तक तो बात है, वहाँ तक ठीक है, शहर के लोगों के लिए, शहर में जो मध्यम वर्गीय इंसान रहता है उसके लिए किस प्रकार की योजनाएं रही और कितनी सफल हुई
देखिए, जब से हमारी सरकार बनी है माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की, तब से लेकर आज तक के 45 लाख लोगों का कर्जा, बिजली बिल हाफ हुआ है। जो क्या बोलते हैं, जिस दिन से हमने शपथ लिए थे उसके बाद से 400 यूनिट बिजली बिल जो हाफ हमने बोला था वो पूरा किया। मुख्यमंत्री जी के स्वास्थ्य योजना के हिसाब से मुख्यमंत्री स्लम स्वास्थ्य योजना चल रही है जो शहरी क्षेत्र में चलती है। और स्वामी आत्मानंद स्कूल खोला गया है, तीन सौ अस्सी इंग्लिश मीडियम और टोटल मिला के चार सौ ग्यारह हिंदी मीडियम मिलाकर चार सौ ग्यारह स्वामी आत्मानंद स्कूल खोला गया, जिससे चार लाख बच्चे लाभान्वित हो रहे हैं।
हैं? चिकित्सा के क्षेत्रों में किस प्रकार के प्रयास रहे हैं?
दाई दीदी क्लिनिक खुला है। मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना जो चल रही है वो शहरी क्षेत्र के लिए है। धनवंतरी मेडिकल क्या बोलते हैं, मेडिकल स्टोर खोला गया है, जिसमें अंठावन प्रतिशत से सत्तर प्रतिशत तक की छूट मिल रही है दवाइयों में।
ठीक है, आत्मानंद स्कूल जो खोला गया है, किस तरीके से देखते हैं? <clears throat> निजी जो स्कूल हैं जिसमें बेतहाशा फीस वृद्धि हमेशा होती आई है, कितना कम्पीट कर पाएगा, क्या कंपटीशन होगा आगे आने वाले भविष्य में, क्या रिजल्ट निकल के आएगा आत्मानंद स्कूल का?
स्वामी आत्मानंद स्कूल से निःशुल्क शिक्षा दिया जा रहा है। और जहाँ तक की बात है कि आगे क्या होगा, तो दसवीं बारहवीं में हमारे यहाँ टॉप बच्चे भी निकले हैं स्वामी आत्मानंद से छत्तीसगढ़ में।
ठीक है, आप जिला सचिव हैं, आपसे जानना चाहूँगा किस प्रकार से देखते हैं छत्तीसगढ़ शासन की योजनाओं को?
जी देखिए, अभी तक के हमको कोरोना काल के बाद दो साल हमारे कोरोना में वेस्ट हो गए हैं, उसके बाद हमें बहुत ही कम टाइम मिला है अच्छा अपने प्रदेश को आगे बढ़ाने के लिए। पर हमारे मुख्यमंत्री जी ने, आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही सत्ता में हम आए, हमने दो घंटे के भीतर हमारे किसानों, उन्नीस लाख किसानों के हमने दस हज़ार करोड़ रुपए माफ़ करे। सबसे पहली बात जो कि एक गर्व की बात है एक आ, किसान प्रदेश को। दूसरा, हमने शहरी में जा, जा, अगर हम देखें तो हमने बहुत सारी योजना लाए हैं जिससे यहाँ के लोग लाभान्वित हो रहे हैं। जैसे कि अमृत मिनी माता अमृत योजना लेके आए हैं, जिससे लगभग लगभग बीपीएल परिवारों के तिहत्तर हज़ार परिवार जो हैं वो लाभान्वित हो रहे हैं। हमने उद्योग के क्षेत्र में लगभग लगभग तेईस हज़ार करोड़ रुपए हमने निवेश करवाए हैं, जिससे कि कुल लगभग तिरालीस हज़ार लेबर हमारे लाभान्वित हो रहे हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि शिक्षा के क्षेत्र में आपको हमारे सहयोगी ने बताया है और जो भूमिहीन किस, किसान हैं उनको हम छः हज़ार प्लस एक हज़ार, सात हज़ार रुपये प्रति वर्ष हम उनके खाते में सीधे डाल रहे हैं, जिससे कि भूमिहीन किसानों को भी इसका लाभ पहुंचा है और प्रदेश में हम आने आने वाले समय में और इसे बेहतर करने की कोशिश करेंगे।
बेरोजगारी भत्ते के बारे में किस प्रकार से प्रयास किए गए?
जी, हमने युवाओं को पच्चीस सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया है और जो कि उनके खाते में वादा करने के साथ साथ उनके खाते में पहुंचाना भी शुरू कर दिया हमने। और आंकड़ों के हिसाब से देखें तो आप देखेंगे कि पूरे हिंदुस्तान में छत्तीसगढ़ में जो है बेरोजगारी दर ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट है, जो कि बहुत ही मिनिमम है। तो हम इसको शून्य पे लाने की कोशिश करेंगे जितना हमसे हो सके।
आपसे जानना चाहूँगा, durg जिला, मुख्यमंत्री यहीं से हैं, गृह मंत्री यहीं से हैं, किस प्रकार के विकास कार्य हुए हैं और आगे किस प्रकार का विज़न होगा अगर दोबारा आपकी सरकार जीत के आती है तो?
आप स्वयं देखिए, पूरे durg शहर, durg ग्रामीण, durg शहर, जहाँ भी आप देखोगे रोड, रास्ते, बिजली की व्यवस्था, बहुत चौतरफा विकास हुआ है। इसमें माननीय मुख्यमंत्री जी ने durg ज़िले के लिए तो हमेशा तत्पर रहते हैं दान पैसा देने के लिए, इसमें कोई कमी नहीं किया जा रहा है। और दूसरी बात यह है कि आप किसी भी एरिया में चले जाइए, durg शहर बोलिए या छत्तीसगढ़ में बोलिए, रोड रास्ते एकदम साफ़ है, लाइट की व्यवस्था चारों तरफ है। हमारे विधायक जी भी अच्छा काम कर रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी तो लाख गुना अच्छा काम कर रहे हैं।
आने वाले चुनाव है अगले दो तीन महीनों में, अगर चुनाव से फिर से सरकार चुन के आती है तो किस प्रकार का विज़न होगा, आगे क्या करेंगे अगले पाँच साल में?
पाँच साल में भी इसी को आगे बढ़ाया जाएगा। दूसरा जो स्वामी आत्मानंद महाविद्यालय भी खोला गया हमारे छत्तीसगढ़ में, चार अभी चालू हो चुके हैं, नेक्स्ट ईयर और उसको बढ़ाया जाएगा। तो ये हमारा आगे का विज़न है 2023 के चुनाव के बाद से।
आप विज़न के बारे में क्या सोचते हैं, अगर आने वाले समय में सरकार चुन के आती है तो किस प्रकार का और क्या प्रयास होना चाहिए, आपको क्या लगता है?
देखिए, प्रदेशवासियों के लिए बहुत गर्व की बात है कि आ, आपको पता होगा कि हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी को देश का नंबर वन सीएम का खिताब मिला है अभी। उसी तरह हम प्रदेश को भी नंबर वन लाने की कोशिश करेंगे अगले हमारे पाँच साल के कार्य कार्यकाल में।
समय समय पर बीजेपी भ्रष्टाचार का आरोप लगाती आई है, किस प्रकार से देखते हैं उसके आरोपों को?
जी। देखिए, हम उनके आरोपों को खंडित करते हैं और हम उनके कार्यकाल में कम से कम पंद्रह से ऐसे बीस बड़े-बड़े घोटाले हैं जिनकी जांच होनी चाहिए, जैसे कि नान घोटाला हुआ है प्रदेश में, जिसकी जांच होना बाकी है और report आना बाकी है। और झीरम घाटी का 2013 का हम लोगों ने वो कांड कोई किसी ने भूला नहीं है, जब कैसे हमारे बड़े नेताओं को नक्सलियों ने गोलियों से शहीद कर दिया। तो ऐसी कई सारी घटनाएं हैं जो छत्तीसगढ़ में हुई हैं और बीजेपी उन फाइलों को दबा के रखी है, उनके भ्रष्टाचार सामने नहीं आ पा रहे हैं। तो खुद जो भ्रष्टाचार में बैठे हुए हैं वो हमें आरोप लगा रहे हैं, जो कि सरासर गलत बात है।
एक आखिरी सवाल, ईडी का शुरू से आरोप लगाती आई है कांग्रेस पार्टी कि ईडी का गलत उपयोग कर रही है केंद्र सरकार, किस प्रकार से देखते हैं?
आप खुद देखिए, ईडी सिर्फ छत्तीसगढ़ में उन्होंने अपना घर बना लिया, किराए का मकान ले चुके हैं और यहाँ सिर्फ कार्रवाई की जा रही है, कोई उसका तथ्य निकल ही नहीं रहा है। आप खुद देख लीजिए, शराब घोटाला किए थे, अनवर ने भी, अनवर जी भी बरी हो चुके हैं और इन लोग सिर्फ फालतू काम कर रहे हैं, इनको कोई मुद्दा है नहीं। छत्तीसगढ़ में माननीय भूपेश बघेल जी के अलावा बीजेपी अपना कुछ ला ही नहीं पा रही है, मोटो ही नहीं है उनका कि हम क्या करें कैसा करें, बस आरोप लगा रही जो सरासर गलत है।
नक्सली क्षेत्र छत्तीसगढ़ शुरू से बहुत ज़्यादा प्रभावित रहा है, आने वाले समय में किस प्रकार की योजनाएँ ला सकती है छत्तीसगढ़ सरकार अगर कांग्रेस वापस आती है तो?
नक्सली तो जहाँ तक के ख़त्म हो चुका है। आप 2018 के पहले देखिएगा घटनाएँ और अब देखिए ज़ीरो हो चुकी है। ये माननीय मुख्यमंत्री जी जो अंदर तक के रास्ता बनाया है, पूरे दुर्गम क्षेत्र जो एरिया है बस्तर के, वहाँ पूरे रोड रास्ते, स्कूलें फिर से चालू हो चुकी है। अब लोगों को वाप शहर में आने की ज़रूरत नहीं है, गाँव गाँव में स्कूल खुल चुकी है।
जहाँ कहीं, जहाँ कभी सीआरपीएफ स्कूलों में अपना कैंप लगा के रखती थी, अब वहाँ पर बच्चे फिर से स्कूल जा पा रहे हैं। तो ये एक बहुत ही सम्मानीय वाली बात है कि हमने नक्सली टैग जो छत्तीसगढ़ को मिला हुआ उसको हमने हटाया है और हमारे मुख्यमंत्री जी उस पर काम कर रहे हैं।
हमसे बात करने के लिए सर बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका भी।
ये थे छत्तीसगढ़ प्रोफेशनल कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष और जिला सचिव, जिनसे आज हमने छत्तीसगढ़ सरकार की जो बीते हुए कार्यकाल था उसके बारे में किस प्रकार के विकास कार्य उसे जानने की कोशिश करें। आगे भी हम छत्तीसगढ़ के जो कांग्रेस पार्टी के सदस्य या पदाधिकारी हैं उनसे सारे विकास कार्य को जानने की कोशिश करते रहेंगे। बने रहिए ग्रैंड ACN news के साथ। धन्यवाद।